मस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल कल्पना ओलिन वन पर आज मैं आपको अपनी योगा क्लास के दूसरे भाग में करके दिखा रही हूँ कोपाल शक्ती क्रिया कोपाल शक्ती क्रिया करने के लिए आप समावस्ता में खड़े हो जाए हाथों की उंगलियों को परस पर मिलाए अगूठे से नाक बंद करें गर्दन को उपर ले जाए मुह को चोच के आकार में बना ले इस प्रकार रखें जैसे आप सीटी बजा रहे हो अब आप आठ अंक मन में गिनते हुए मुहों में अपने सास अंदर की तरफ खीचें और मुहों को बंद कर लें गालों को फुलाए नेत्र बंद रखें धुड़ी कंठकोप से मिलाए यानि की गले से गले के नीचे जो हड़ी होती है चाती के उपर वहाँ पर आपको अपनी थोड़ी रखनी है 32 अंक तक मन में गिनते रहे सास को रोकें उसके बाद गर्धन सीधी कर अंगूटे हटा कर 16 अंक तक मन में गिनती गिनते हुए नाक से सास को भार छोड़ दें सास रोकते समय कनिश्का सीने बर रखें अब दोनों हाथों को कंधे के सीध में रख लें और अपनी इस क्रिया को तीन बार जरूर दोहराएं इस क्रिया को करने से आपको तीरगायू प्राप्त होती है प्यास बार बार बहुत ज़्यादा प्यास लगने की जो परिशानी होती है वो भी शान्त हो जाती है मुख के रोग दूर होते हैं दंत पुष्ट मजबूत बनता है मुख से दुरगंद दूर हो जाती है मुख प्रफलित रहता है और फोडे फुनसी भी ठीक होते हैं सिरदर्द और नेत्र दोश पेट की गर्मी बालों का पकना जड़ना आदी विकार ठीक हो जाते हैं प्रफलित प्रफलित रहता है